हम अब ये देख रहे हैं कि हमारी जो गवर्नमेंट है, क्या उनकी भी कमिटमेंट्स थी कुछ ईसीई के बारे में? तो आज हम आपको ये बताएंगे कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन को फोकस करती रही है अपनी तमाम एजुकेशनल पॉलिसीज़ में, और इनकी क्या क्या कमिटमेंट्स क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के सिलसिले में रही हैं। अब सबसे पहली बात तो ये है कि एक हमारा ई एफ ए जो एजुकेशन फॉर ऑल का गोल्स था, ये ई नाइन फोरम पे साउथ कोरिया के अंदर इसको तय किया गया, इंचियन डिक्लेरेशन इसको कहते हैं। और ये नौ मुल्कों में Bangladesh, Brazil, China, Egypt, India, Indonesia, Mexico, Nigeria और पाकिस्तान का हुआ। ये नौ ममालिक थे। शायद आप जानते हों ये नौ ममालिक दुनिया का आधा से ज़्यादा आबादी का हिस्सा बनाते हैं और हैरत अंगेज़ तौर पर इनके सत्तर फ़ीसद लोग इलिटरेट हैं। तो ऐसी सूरत में इन नौ मुल्कों ने मिलके एक डिक्लेरेशन, इंचियन डिक्लेरेशन हमें दिया, जो हमें ये बताता है कि हम किस तरह से इन लोगों को दायरा तालीम में ला सकते हैं। तो एक तो हम उसके सिग्नेटरी हैं और उसका पार्ट हैं, फिर हम ई एफ ए के सिग्नेटरी हैं यानी एजुकेशन फॉर ऑल। तो जितनी भी स्ट्रैटेजीज़ या तरीके पूरी दुनिया लोगों को, छोटे बच्चों को दायरा तालीम में लाने के लिए करती रही, यानी उनको सेंसस होता है, उनको फंड्स दिए जाते हैं, कैंपेन्स होती हैं, फिर स्कूल बनाए जाते हैं, फिर स्कूलों में आ, जो है वो अर्ली चाइल्डहुड की जगह बनाई जाती है, ये सब पूरी दुनिया में होता है। तो पाकिस्तान भी इसका हिस्सा है। फिर चूँकि पूरी दुनिया में ये कहा गया कि छोटे बच्चे को होलिस्टिक डेवलपमेंट की ज़्यादा ज़रूरत है, तो हमारी एजुकेशनल पॉलिसीज़ में भी छोटे बच्चों का जो होलिस्टिक डेवलपमेंट है वो ख़ास तौर पे उस पर तवज्जो दी जाती रही। फिर qualifications framework for inclusive quality education. अब ये क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क है हमारे प्री सर्विस टीचर्स का, कि प्री सर्विस टीचर्स जो ख़ास तौर पे ईसीसी के लिए आएँ वो तैयार हों पहले से छोटे बच्चों की नशो-नुमा के लिए और उनकी जो तालीमी ज़रूरियात हैं, उनके जो खेल की ज़रूरियात हैं, जो जिस्मानी ज़हनी ज़रूरियात हैं, उनको पूरा करने के लिए। तो उनकी भी एक फ्रेमवर्क बनाया जाए कि कौन जो है वो बच्चे छोटे का एजुकेटर हो सकता है और किस क्वालिफिकेशन को हमने केटर करना है। तो इससे क्या फिर करना था, हमें टीचर एजुकेशन की तरफ तवज्जो देनी थी कि जो हमारे प्री सर्विस प्रोग्राम्स हैं उनको भी हम बेहतर करें और जो हमारे इन सर्विस प्रोग्राम हैं उनको भी हम बेहतर करें। सो, हमने क्या किया कि यूनेस्को के कहने पे इन्होंने 2012 में ये कैंपेन की थी कि जो मुख्तलिफ कंट्रीज़ हैं, ख़ास तौर पे ई नाइन कंट्रीज़ जो हैं, वो टीचर एजुकेशन के लिए ख़ास तौर पर फंड्स का इजरा करें।
तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी हस्ब इस्तिताअत जो है वो फ़ंड्स का इजरा किया ताकि इंक्लूसिव क्वालिटी एजुकेशन जो है वो बच्चों को दी जाए। इंक्लूसिव से हमारा मतलब सिर्फ स्पेशल बच्चों के लिए या जो डिफरेंटली एबल बच्चे हैं उन्हीं का नहीं है, हमारे वो बच्चे भी जो रिमोट एरिया से ताल्लुक़ रखते हैं, किसी ना किसी तरह से वसाइल में दूसरे बच्चों की निस्बत कम है, उनको भी मौका देना हमारे यहाँ इंक्लूसिव एजुकेशन ही कहा जाता है। फिर दुनिया के अंदर सस्टेनेबल गोल्स जो 2015 में लॉन्च किए गए और उनका 2030 का विजन है कि हम सारे बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन देने में कामयाब हो जाएंगे, हम इसके भी सिग्नेटरीज हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान पूरे ज़ोर शोर से और जो हमारे डिफरेंट एजेंसीज़ हैं एजुकेशन की, जैसे हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, वो तमाम इदारों को वक्तन फ़वक्तन ऐसे नोटिफिकेशंस और ऐसे गाइडलाइंस जारी करते रहते हैं जिसके थ्रू वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अपने करिकुलम में और अपनी रोज़मर्रा की सरगर्मियों में शामिल रखें। अभी जब हम बात कर रहे थे कि इंचियन डिक्लेरेशन जो है वो पाकिस्तान जो है उसमें ख़ास तौर पे एक मेंबर है, क्योंकि अगर हम मजमूई तौर पर जो हम एक तस्वीर बयान कर रहे थे आपके सामने कि सत्तर फ़ीसद लोग इलिटरेट हैं, तो बदकिस्मती से हमारे मुल्क का हिस्सा सबसे ज़्यादा है। हमारे बहुत से बच्चे जो हैं वो आउट ऑफ स्कूल हैं और आउट ऑफ स्कूल बच्चों को दायरा कार में लाने के लिए पाकिस्तान को फर्दर मज़ीद फ़ंड्स की ज़रूरत है।